हेलो एवरीवन, तो इस वीडियो में आज हम संख्याओं का जो गुणनफल है वो हम सीखेंगे। देखिए, सबसे पहले जो आपको जानना है वो क्या जानना है कि देखिए अगर यहाँ पे कोई भी सेम नंबर हो, जैसे हमने लिया कि x गुणे x, तो कोई भी सेम नंबर का जो हम जब मल्टीप्लाई कर दें तो उसका आंसर क्या हुआ कि दो बार हुआ है, तो इसीलिए यहाँ पे क्या लिखा आएगा x के पावर दो। अगर यहाँ पे क्या होता कि x का गुणा अगर होता है ऐसे तीन बार, तो इसे हम क्या लिखते हैं, तो इसको हम लिखते हैं x का क्यूब, मतलब x के पावर तीन लिखते हैं, ठीक ना। तो अगर आपको सेम नंबर दिया हो, जैसे y गुणे y हमने ले लिया, तो y यहाँ पे दो बार है, मतलब y गुणे y मतलब क्या हो जाएगा, y square इसे पढ़ेंगे, या इसे क्या पढ़ेंगे, y के पावर दो। अगर y की पावर क्या हो, जैसे यहाँ पे हमने क्या लिया है कि एक नंबर है y गुणे y गुणे y, तो इसका मल्टीप्लाई करने के बाद क्या आएगा, देखिए y एक दो तीन, तो y तीन बार है, तो हम क्या कर देंगे y की पावर तीन कर देंगे, ठीक ना। ये तो हो गया आपका जो बेसिक कॉन्सेप्ट है। अब आते हैं क्वेश्चन पे। क्वेश्चन इस प्रकार दिया है कि माइनस छः एक्स गुणे चार एक्स स्क्वायर, तो इसको हम कैसे करेंगे, देखिए माइनस छः एक्स को हम क्या लिखेंगे, माइनस छः गुणे एक्स लिखेंगे ना। उसके बाद ये हमारा सिंबल दिया है गुणे का, तो यहाँ पे लगा देंगे सिंबल गुणे का। फिर चार गुणे एक्स स्क्वायर मतलब चार गुणे, अब एक्स स्क्वायर का मतलब क्या है, तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर मतलब ये हुआ कि एक्स का गुणा क्या हुआ है, दो बार हुआ है, तो इसीलिए हम इसको क्या लिखेंगे, चार का गुणा, देखिए चार गुणे फिर एक्स गुणे एक्स। जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, चार एक्स स्क्वायर आएगा। और फिर अगर आप करेंगे माइनस छः गुणे एक्स तो कितना आएगा, माइनस छः एक्स आएगा, ठीक है ना। अब यहाँ पे जो नंबर्स है, जैसे उसको हम एक साथ मल्टीप्लाई करेंगे, और जो अलग पद है जैसे एक्स वाई वाला पद हो, जेड वाला पद हो, तो उसे क्या करेंगे, अलग कर लेंगे। अब यहाँ पे देखिए माइनस छः और माइनस चार, ठीक है ना। तो हमें ये सिर्फ क्या दिख रहा है, नंबर्स दिख रहा है, तो माइनस छः और चार दिख रहा है, तो इसका हम करते हैं गुणा, तो माइनस छः गुणे चार कितना होता है, देखिए माइनस इसके सामने है और चार के सामने क्या है, कुछ नहीं, मतलब क्या है, प्लस है, तो माइनस छः गुणे प्लस चार, तो माइनस प्लस क्या होता है, माइनस, और छः का गुणा करेंगे चार में तो कितना आएगा, ये आ जाएगा ट्वेंटी फोर, ठीक ना, कितना आ जाएगा, चौबीस आ जाएगा। अब आपको क्या देखना है, यहाँ पे x एक बार है, x दो बार है और x तीन बार है, तो क्या हो जाएगा कि x के पावर तीन, ठीक ना, ये हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से इसको हम कर सकते हैं। आपको ये सब जो चीज़ें हैं, बेसिक वाली चीज़ें, उसे आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन क्या दिया है कि तीन एक्स स्क्वायर गुणे सात एक्स वाई स्क्वायर, ठीक ना। तो इसको हम क्या लिखेंगे, देखिए तीन एक्स स्क्वायर को हम क्या लिखेंगे, इसको हम लिखेंगे तीन गुणे एक्स गुणे एक्स लिखेंगे, फिर क्या हो जाएगा गुणे, फिर सेवन गुणे एक्स, वाई को लिखेंगे, वाई स्क्वायर को वाई गुणे वाई लिखेंगे।
तो यहाँ से क्या हो जाएगा, यहाँ से हो जाएगा, देखिए पहले आप जो नंबर है उसको लीजिए, तो तीन गुणे सात क्या हो जाएगा, इक्कीस हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए एक्स वाला पद एक साथ लेंगे और जो वाई वाला पद है उसको एक साथ लेंगे, तो एक्स गुणे एक्स क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर हो जाएगा। देखिए एक्स गुणे एक्स, सॉरी यहाँ पे एक, एक बार एक्स है, दो बार, तीन बार, तो एक्स के पावर क्या लिखा आएगा तीन, और यहाँ पे वाई सिर्फ दो बार है तो हम क्या लिखेंगे वाई को दो बार, ये आपका आंसर हो जाएगा।